बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my sister and brother, क्या हाल है? I hope आप लोग सब ठीक होंगे। इसी के साथ आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। जी आज मैं छत पर आई हूँ ये चारपाई को वॉश करने के लिए, क्योंकि ये हम लोगों ने ऊपर रखी होती है, आ, मतलब धूप में बैठने के लिए हम लोगों ने बिल्लियाँ वगैरह रखी हुई हैं, तो वो मैं इसके ऊपर चढ़ जाती हैं, तो वो ना कुछ उन्होंने इसके ऊपर यूरिन वगैरह भी किया हुआ था इसकी मतलब चारपाई के एंड पे, तो स्मेल आ रही थी, तो हम लोगों ने छत पे बैठना था, तो इस वजह से मैं इसको वॉश कर रही हूँ। तो हर साल इसको हम लोग ऊपर आकर पहले वॉश करते हैं, फिर बैठते हैं धूप में। तो अब मैंने ना बाल्टी के अंदर मतलब सर्फ ना मिक्स करके ना, तो सबसे पहले इसके ऊपर मैं सर्फ डाल रही हूँ अच्छे तरीके से, ताकि इसके ऊपर थोड़ी सी मट्टी वगैरह भी लगी हुई है तो वो भी मतलब उगल जाए, और अच्छे तरीके से इसको फिर मैं बाद में ब्रश के साथ साफ़ करूँगी। हमारी बिल्लियाँ जो है ना बड़ा तंग करती हैं, ये जब भी मतलब हर साल ना हम लोगों को ये चारपाई जो है ना वॉश करनी पड़ती है, इसलिए कि ये ऊपर इतना मतलब तंग करती हैं, इसके ऊपर चढ़ जाती हैं। फिर मैं पता क्या करती हूँ, ये अब मैं वॉश कर लूँगी ना, वॉश करके फिर मैं मतलब इसके ऊपर कपड़ा वगैरह डाल के तो रख जाऊँगी। जो बिल्ली हमें तंग करती है ना वो पता क्या करती है, एक हमारे पास ना दो बिल्ले और एक बिल्ली है। जो एक बिल्ला है ना वो बड़ा तंग करता है हमें, वो कह जब सर्दियाँ आता आती हैं ना तो वो कहता है मुझे निकाल दो, तो वो भाग जाता है, तो उस गर्मियों में हमारे घर आ जाता है, डेली आ जाता है। लेकिन हम हमारे साथ वालों ने ना जालियाँ लगाई हुई हैं, क्योंकि उनके घर जाकर उनको तंग करते हैं, तो वो फिर ना उससे साथ वालों का घर है तो वो लोग उन्होंने हमें इजाज़त दी हुई है, फिर हम लोग उसकी उनकी छत पर चिकन फेंक देते हैं और वहीं से खा के चला जाता है। तो कल वो नीचे से कहीं अंदर आ गया तो पापा उसको ले आए कि इसको अंदर बिठा लो, कुछ नहीं होता ये ऐसे वैसे। तो उसको मैंने आज भगाया फिर बाहर, मैंने कहा जाओ तुम बाहर ही ठीक हो। वो ना जगह जगह ना फिर इस तरह तंग करता है कि जगह जगह यूरिन करता है, फिर इस तरह चारपाई भी गंदी होती है। तो मैंने कहा अभी आज मैंने चारपाई वॉश करनी है, तो फिर बाद में मतलब फिर ये गंदी कर देगा। और ये देखें जी मैंने यहाँ पे चारपाई सारी वॉश कर ली है अच्छे तरीके से, नील ख़त्म हुआ हुआ था, नहीं तो इसके ऊपर मैंने नील भी डालना था। तो ये देखें जी अब ये छत को वॉश कर रही हूँ। ये सर्दी आती है ना तो ये हमारी सारी बिल्लियाँ जो है ना उनको आदत है कि वो ना मतलब कहीं भी गंद नहीं डालती। एक बिल्ला जो है ना वो हमें बहुत सर्दियों में सिर्फ तंग करता है, वैसे नहीं। जब भी सर्दियाँ आती है फिर हम लोग उन उसको कहता है मुझे निकाल दो, फिर हम लोग उसको निकाल देते हैं बाहर। बस वो चिकन खाने जो साथ मतलब कि घर छोड़ के उसके साथ में बैठा होता है उधर चिकन वगैरह खा लेता है बस बैठ के। तो ये देखिए अब मैं छत साफ़ कर रही थी ना, यहाँ से भी जगह जगह यूरिन की स्मेल आ रही थी। अच्छे तरीके से मैंने पानी गिरा गिरा के ना वो जो सर्फ का पानी गिरा हुआ था ना तो उसके साथ साफ़ की है। ये जो छत है ना इसके अंदर हम लोगों ने ये पत्थर जो है ना मतलब ये छोटे छोटे टुकड़े थे, ये हम लोगों ने छत के ऊपर लगवा ली, क्योंकि इसके साथ बहुत ज़्यादा इसका फ़ायदा है कि छत पे अच्छे तरीके से सफाई हो जाती है, मतलब जितना भी गंद हो ना सारा साफ़ हो जाता है। अब देखें ये देखें मुझे इतनी मेहनत भी नहीं करनी पड़ी और छत भी साफ़ हो गई। ये पत्थर लगवा के ना उसके अंदर हम लोगों ने ब्लैक कलर का सीमेंट भर के तो उसको वॉश की मतलब बड़ा हुआ है। और ये अब मैं सीढ़ियों को वॉश कर रही हूँ, सीढ़ियाँ बहुत ज़्यादा गंदी थी तो मैंने मतलब इसके अंदर ना।
बाल्टी भर के पानी गिराया है ताकि सारा जो ना साफ़ हो जाए। चूज़े भी रखे हुए ना, उनका भी बहुत ज़्यादा गंद होता है, तो इस वजह से इसको अच्छे तरीके से वॉश कर रही हूँ। आज हम लोगों ने आपने वो मेरी जाके वीडियो देखें वो चूज़ों वाली जिसमें मैंने बताया हम लोगों ने 200 चूज़े मेरा भाई लेके आया, उसको पता नहीं किस चीज़ का शौक़ चढ़ा हुआ है, तो उसमें से कुछ हम लोगों ने सेल कर दिए हैं। तो ये देखें जी, ये हमारी बिल्ला, एक ये बिल्ला है, इसका नाम हम लोगों ने नन्ना रखा हुआ है। ये हमारे पास डेढ़ साल से। और ये हमारी बिल्ली है, इसका नाम पिंकी, जो बड़ी शैतान बिल्ली। और ये चिंटू, ये हमें तंग करता है बहुत ज़्यादा, ये जगह जगह ना हमारी पूरी छत ख़राब करता है, जगह जगह यूरिन करता है। और ये अब भाग गया बाहर। और ये देखें जी, भाई ने चूज़े रखे हुए हैं और चूज़ों की वजह से भी सारी छत कितनी गंदी है। अब इसको भी मैं ना सारा पहले पानी लगा के छत पे और उसको वॉश करूँगी। और ये देखें जी, ये आपको आए चूज़े नज़र, ये सारा दिन बाहर घूमते हैं और इनको इस टाइम मैंने बंद किया है, बंद करके, और इतने शरारती अंदर भी नहीं जाते, तो इनको मैं फिर ना बड़ी मुश्किल से बंद करती हूँ। बंद करके और अभी मैं सारी छत को साफ़ करने लगी। डेली सफाई करनी पड़ती है छत की, क्योंकि चूज़े रखे हुए हैं। भाई कह रहा था अब मैंने सेल कर देने हैं। पहले भाई को शौक़ चढ़ा हुआ था कि मैंने पालने हैं पालने हैं, तो अब माशाल्लाह बड़े हो गए हैं काफ़ी, क्योंकि ये ना ऑस्ट्रेलियन नस्ल के हैं चूज़े जो है ना ब्लैक कलर के, तो अब उसमें से भाई ने काफ़ी सेल कर दी हैं, तो इसलिए अब मैं ना पूरी छत को साफ़ कर रही हूँ। थोड़े से रखने भी हैं क्योंकि सर्दियाँ हैं, तो फिर अंडे वगैरह के लिए मुर्गी वगैरह मैंने बोला रख लो, और थोड़े से मुर्गे। और ये देखिए पूरी छत कितनी गंदी है, तो मैंने सारी साफ़ की है। अभी इतनी बड़ी छत है तो बंदा थक जाता है साफ़ करके। और ये देखिए जी, सारी मैंने साफ़ कर ली। ये निशान जो है ना ये नहीं अभी ख़त्म हुई, क्योंकि ये अभी इनको मतलब पानी के साथ वॉश करूँगी तो फिर ख़त्म होंगे। ये देखिए कितना कचरा पूरी छत में से, अभी ये आधी रहती है यहाँ से। और ये देखिए इधर से भी अब मैंने सारी सफाई कर ली, उधर से भी। अब किसी दिन इंशाल्लाह पाइप के साथ ना पूरी छत को वॉश करूँगी, ये निशान जो है ना वाइट वाइट ये भी ख़त्म हो जाएंगे। और ये हमारी ये बर्तन भी मैंने उनके उठा के देखा कैसी बिखरी हुई पूरी छत। ये चूज़ों के बर्तन पड़े हुए हैं जो आपको नज़र आ रहे हैं। ये सारी छत की सेटिंग की, आकर पूरी छत मैंने साफ़ की है। बर्तनों को उठा के एक जगह रखा है, हर चीज़ इधर उधर की हुई थी भाई ने। और अब मैं नीचे आई हूँ और आकर मैं अब चने बनाने लगी हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने ये प्याज लिए हैं। और मैं हम लोग पता क्या करते हैं, हम लोग प्याज को ना ऐसे ही मतलब या तो लहदा बॉयल कर लेते हैं, या मतलब प्रेशर कुकर चने बना रहे हैं ना तो उसके अंदर ही एक पूरा पूरा प्याज डाल देते हैं, क्योंकि इसके अंदर जाकर उन्होंने गल जाना है, तो इनको कटिंग करने की ज़रूरत नहीं। वैसे भी आंखों में बहुत ज़्यादा पड़ते हैं, तो मैं तो अक्सर औक़ात ना ऐसे ही अंदर डाल देती हूँ, तो फिर ईज़िली हो जाता है, गल भी जाते हैं इसके अंदर। नमक डाल दिया, अब इसके अंदर मैंने ज़ीरा डाल दिया है और ये लौंग्स डाली हैं इसके अंदर मैंने चार पाँच साबित।
और अब ये थोड़ा सा मैंने और गरम मसाला डाला जिसके अंदर मैंने बड़ी इलायची, सब्ज़ इलायची, हम लोग ना गरम मसाला जो ना लहदा रखते हैं, हर चीज़ लहदा लहदा। अक्सर लोग इकट्ठा मंगवाते हैं ना, लेकिन हम लोग लहदा लहदा। और ये अब मैंने सारा कुछ डाल के साबुत गरम मसाला प्रेशर के अंदर रख दिया मैंने और प्रेशर को लगा दिया मैंने पंद्रह मिनट पे। और यहाँ पे अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, टमाटर सारा कुछ मैंने काट के रख लिया है साथ साथ। और ये अब मैं मसाला तैयार करने लगी हूँ। प्रेशर मैंने खोल लिया है और ये देखें जी, उसके अंदर से मैं प्याज को निकाल के उसको मैं ये जो है लकड़ के चम्मच इसके साथ थोड़ा थोड़ा पीस लूँगी, क्योंकि ये गल तो चुके हैं प्रेशर कुकर के अंदर। इसको हल्का हल्का चम्मच लगाऊंगी तो इन लोगों ने अच्छे तरीके से मिक्स हो जाना, पीस जाना। ये देखें जी, अब इसको अच्छे तरीके से मैं पीस रही हूँ। मेरी मम्मा जो है ना वो इस तरीके से बनाती हैं। और अब वो चने भी पहले इसका मैं मसाला तैयार करूँगी, फिर उस, उनके उसके अंदर चने डालूँगी। मैं देख रही थी कि इसके अंदर कुछ और, और थोड़ा और प्याज तो नहीं रह गया। और अब इसके अंदर मैं अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल कर, कर रही हूँ और इसको अच्छे तरीके से फ्राई करूँगी मसाले का। अब इसके अंदर मैं टमाटर, हरी मिर्च, पहले हम लोग इस तरीके से चने बनाते थे कि मतलब मेरी मम्मा ना जो जिस पानी में डिप करके रखती थी ना, उस पानी में मतलब मम्मा ना चने बनाती थी। लेकिन अब दो तीन साल हो गए हैं कि मम्मा भी वैसे बना रही हैं, तो फिर मैं भी ऐसे बनाना शुरू कर दी हैं। पहले हम लोग वैसे बनाते होते थे चने, वैसे बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट बनता था, लेकिन अब इस तरीके से ही, क्योंकि वो अब ना दिल नहीं करता है वो खाने की, खाने को वो वाले चने, तो इसलिए फिर अब थोड़ा सा इस टाइप के और तरीके के बनाना शुरू कर दिए। अब मैंने इसके अंदर पाउडर मसाला जिसमें नमक, काली मिर्च, लाल मिर्च, गरम मसाला पाउडर इसके अंदर डाल दिया और इसको अच्छे तरीके से भून रही हूँ ताकि ये इसका मसाला अच्छे और इसके अंदर मैंने ना कलौंजी थोड़ी सी डाली है, क्योंकि ये तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और डालनी भी चाहिए। और ये देखिए जी हमारी बिल्ली मैडम, इसने नया काम शुरू किया, ये चेयर पे आकर सो जाती है और इसके ऊपर हम लोग ये कपड़ा दे देते हैं और ये सो जाती है कि कितनी प्यारी लग रही है। और अब इसके अंदर मैं चने डाल रही हूँ, चनों को डाल कर अच्छे तरीके से उसको भूनूंगी, अच्छे तरीके से भुन जाएंगे। फिर इसके अंदर पानी ऐड कर दूँगी। अच्छा, ये भुने हुए चने मुझे बड़े पसंद हैं, मतलब मैं अक्सर औक़ात जब भूनती होती हूँ ना तो भाई लोग भी कहते हैं और पापा भी अक्सर औक़ात कह देते हैं कि थोड़े से मेरे लिए निकालना, फिर बाकी के अंदर मैं पानी डाल देती हूँ। ऐसे भी खाने का मज़ा आता है वैसे भी, लेकिन ऐसे खाने का ज़्यादा मज़ा आता है। इसके ऊपर लीमू डालो, साथ में हरा धनिया डालो और बहुत मज़े के लगते हैं ये। चम्मच के साथ वैसे भी खाए जाते हैं ऐसे भुने हुए चने जो है ना। अब इसको मैं अच्छे तरीके से फ्राई करूँगी जब तक ये मतलब और बबल्स ना बन जाए ऑयल के इसके ऊपर।
ये देखिए हम बबल्स बन रहे हैं ना, तो चने भुन गए हैं। ये थोड़े से मैंने निकाल लिए क्योंकि भाई लोग भी मांगते हैं ना फिर इस वजह से। और बाकी के अंदर मैंने पानी डाल दिया। अच्छा जो अब इसके अंदर मैंने हरी प्याज, सॉरी हरी प्याज कह रही हूँ, हरा धनिया वो वॉश करके वो इसके अंदर डाल दिया अब मैंने। और अब इसको पकने के लिए छोड़ देती हूँ ताकि ये पानी डाल के भी थोड़ी देर पे पकाती हूँ ना मैं इसको। और अब ये देखें जी हमारे चने हैं जो है वो मैंने पंद्रह मिनट इनको पकाया और मज़ीद, और ये रेडी हो गए हैं। और ये अब मैं नीचे मामा के लिए रोटी लेके जा रही हूँ क्योंकि मामा नीचे बैठी हुई हैं तो वो कह रही थी कि रोटी लेके आओ, तो मैं उनको रोटी देने जा रही हूँ नीचे। ऐसे ही फिर सारा दिन कामों में गुजर जाता है, मिल मिल बांट के सारे काम भी हो जाते हैं। ये नहीं कि सारा दिन मतलब सारा दिन काम में बिज़ी रहते हैं, फिर रात को थोड़ी देर बैठ के मोबाइल वगैरह देख लेते हैं, टीवी देख लेते हैं। ये होता है, एडिटिंग करनी होती है, फिर वीडियो अपलोड करनी होती है, सारा दिन ऐसे ही गुजर जाता है। अच्छा जी, इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह हाफिज़।
मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर प्रेस करें और आल पर क्लिक करें ताकि मेरा बर वक्त नोटिफिकेशन आपको मिल सके।